अगर किसी को खड़े पैर फटावट हार्टडेक पढ़ जाए मालो इसी स्टेडियम में हो जाए तो हम क्या करेंगे हम फोन करेंगे एम्बुलेंस को फोन करेंगे डॉक्टर को फोन करेंगे और भागेंगे बाहर एम्बुलेंस खड़ी भी आपको शायद पता होगा लेकिन क्या guarantee है ambulance हमें hospital तक पोचा पाएगी जब भी किसी को heart attack पड़े तो heart attack के लक्षन क्या है छाती में एकदम दर्द होगी एकदम खिचाव आएगा किसी एक बाजू में दर्द हो सकती है मुँ में खिचाव आ सकता है और एकदम पूरा का पूरा pressure तो जैसी heart attack पड़े सबसे पहले heart safe position सबसे पहले व्यक्ति को ऐसे बिठा देना है कुरसी पे नहीं मेच पे नहीं क्योंकि गिर सकता है व्यक्ति तो सबसे वहले क्या करना है heart safe position यह है इसमें ऐसे बिठा देना है जिसको भी heart attack पड़े उसके बाद फटा-फट हम सब के घर में एक छोटी सी चीज होती है बड़ी बहुमुल्य है और यह है अदरक इमीडियेटली इतना बड़ा अदरक का टुकड़ा आपने उसको बोलना है कि आपने इसको चबाना शुरू कर देना है इतना चबाना है कि आखों से पानी आ जाए दो से पांच मिनट में आखों से पानी आ जाएगा समझो आपकी ब्लॉकेज बच गई सिधार शुकला केके आप सब जानते हो वो लोग हॉस्पिटल तक नहीं पहुच पाए क्योंकि उनको हार्ट अडेक पड़ा और प्राबलम हो गई तो सबसे पहले हार्ट से फोजिशन फिर आपने खिलाना है अद्रक उसके बाद आप हुस्पिटल ले जाओ वैसे बच चुका होगा वो क्योंकि इमीडियेटली बॉडी में नाइट्रिक ऑक्साइड का प्रोड़क्शन बढ़ जाएगा और आपका वैसो डाइलेशन होकर नसे खुल जाएगी तो ब्लॉकेज आपकी दूरो जाएगी और आप बच जाएंगे